गिर्टी हैसियत मीना कोदी जीके दो सामसाद जीतने की नहीं थी पलग भिहार में दो सामसाद जीते पिसी नितीश कुमार थी और वो पुदान अप्टी बनने की भुणे दिलाग के हसी प्रदेश की डिप्टी सेम केश्र प्रसाद मौरे महोबा पहुचे जहां उन्होंने अपने राजनितिक विरोधियों पर जोरदार हमला बोला नितीश कुमार से लेकर राहूल गांधी तक वो विपक्षियों पर जम कर गरजे 2024 के चुनाव की बात करते हुए उन्होंने सबसे पहले नितीश कुमार पर निशाना साधा बिहार के सियम पर हमलावर केश्व प्रसार मौर का कहना था कि जिनकी हैसियत पियम मोदी के बिना दो सांसत जीतने की भी नहीं थी वो नितीश कुमार प्रधान मंतुरी बनने के मुंगेरी लाल के हसीन सपने देख रहे है बिहार में दो सांसत जीतने की नहीं थी वो नितीश कुमार प्रधान मंतुरी बनने के मुंगेरी लाल के हसीन सपने वही ऐसा नहीं है कि केश्व पिसाट मौरे सिफ नितीश पर निशाना साथ का शान्त हो गए हूँ नितीश के बाद उनका अगला निशाना थे राहूल गांधी राहूल गांधी को लेकर डिप्टी सियम ने उनकी भारत जोडो यात्रा परतंज कसा उनका कहना था कि राहूल गांधी भारत जोडो यात्रा निकाल रहे हैं लेकिन बड़े-बड़े कॉंग्रेसी नेता पार्टी छोड़ो यात्रा निकाल रहे हैं। महोबा पहुचे के शुपसाद मौरेज इस तरीके से बिहार के मुख्यमंतरी को लेकर राहूल गांदी पर बरस रहे थे। उससे साथ था कि वो 2024 के लिए अभी से ही विपक्षपन इशारा साध कर बीजेपी की सियासत को और जाड़ा मजबूत करने की कोशिश कर रहे थे। देखना होगा कि इन दोनों की पार्टियों की तरफ से केश्र प्रसान मौरेपर क्या पलटवार आता है। नाइद अंसारी के साथ ब्यूर रेपोर्ट युपी तक। झाल झाल